आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, 14 साल की उम्र में इन्होंने अपनी पहली फिल्म की, 15 साल की उम्र में इनके पास अपनी कार थी मर्सिडीज, 16 साल की उम्र में इन्होंने अपना खुद का फ्लैट खरीद लिया। इनकी इस तरक्की को देखकर कह सकते हैं कि ये सक्सेस के पास चलकर नहीं गई, बल्कि सक्सेस खुद इनके पास चलकर आई। इन्हें क्या पता था कि एक पार्टी में जाएगी और वहां से इनकी किस्मत बदल जाएगी। इन्होंने फिल्में तो बहुत की, लेकिन Vinod Mehra के साथ इनकी जोड़ी को बहुत पसंद किया जाता था। बात करेंगे Gol Maal, Khatta Meetha और Shaan जैसी शानदार फिल्मों में काम कर चुकी एक्ट्रेस बिंदिया गोस्वामी की। बिंदिया गोस्वामी की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब पब्लिक के बीच बिंदिया गोस्वामी के कपड़े फाड़ दिए गए, क्यों? Vinod Mehra से शादी करने के चार साल बाद ही बिंदिया ने Vinod Mehra के साथ तलाक ले लिया और कैसे एक शादी में रहते हुए अपने प्रेमी के साथ भाग जाने का इल्ज़ाम झेल चुकी है बिंदिया गोस्वामी। बिंदिया गोस्वामी राजस्थान के भरतपुर से आती हैं। वैसे उनकी अपब्रिंगिंग जो है वो मुंबई में ही हुई है। उनके पिता पंडित का काम किया करते थे और मदर क्रिश्चियन थी। कहते हैं कि बिंदिया गोस्वामी के पिता ने सात शादियां की थी। जहां तक बात है बिंदिया गोस्वामी की खुद की, तो उनके फैमिली में मम्मी पापा के अलावा उनकी एक बहन पर्ल गोस्वामी थी जो कि एक एयर होस्टेस थी, और इसके अलावा राजीव नाम का उनका एक भाई भी था। मुंबई के जिस लोकेलिटी में बिंदिया गोस्वामी रहती थी, वहीं पास में उनके पड़ोसी थे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की टीम के प्यारेलाल जी। जिस वक्त 14 साल की थी बिंदिया गोस्वामी, तब प्यारेलाल जी के बेटे का बर्थडे था। बर्थडे की पार्टी में बिंदिया गोस्वामी की फैमिली को भी इनविटेशन मिला था, क्योंकि एक हाई प्रोफाइल बर्थडे पार्टी थी, वहां पर कई फिल्मी लोग आने वाले थे, इसलिए बिंदिया गोस्वामी के लिए उनकी मदर ने स्पेशल ड्रेस तैयार की। यादों की बारात में चुरा लिया है तुमने, इस गाने में जीनत अमान ने जो कॉस्ट्यूम पहना था, वैसा ही कॉस्ट्यूम पहनकर बिंदिया गोस्वामी प्यारे लाल जी के बेटे की बर्थडे पार्टी में गई। इस बर्थडे पार्टी में बॉलीवुड एक्ट्रेस hema malini की मदर जया चक्रवर्ती भी मौजूद थी। जैसे ही बिंदिया गोस्वामी पर जया जी की नज़र पड़ी, उन्हें देखते ही लगा कि इस लड़की की शक्ल तो मेरी बेटी hema malini से मिलती है। और इस पार्टी में बिंदिया गोस्वामी को देखने के कुछ ही दिनों बाद hema malini की मदर जया ने बिंदिया गोस्वामी को एक फिल्म ऑफर कर दी। ये फिल्म थी जीवन ज्योति, जो खुद hema malini की मदर ही प्रोड्यूस कर रही थी। बिंदिया गोस्वामी के पेरेंट्स एकाएक तैयार नहीं हुए, लेकिन उन्हें इतना ज़रूर पता था कि hema malini की मदर एक अच्छी लेडी है, वो हेमा का भी खूब ख्याल रखती है, इसीलिए बिंदिया को भी अपनी बेटी की तरह ही रखेगी। और इस तरह से 14 साल की school going girl Bindiya Goswami बन गई बॉलीवुड एक्ट्रेस। अपने करियर की शुरुआत में जीवन ज्योति के अलावा मुक्ति नाम की फिल्म भी बिंदिया गोस्वामी ने की, लेकिन ये फिल्में कुछ खास नहीं चली, बट बिंदिया को लोगों ने नोटिस किया। वही कारण था hema malini की तरह दिखना। इसी बीच उनकी एक फिल्म आती है Khatta Meetha और ये फिल्म सुपर सक्सेसफुल हो जाती है और इसके बाद बिंदिया गोस्वामी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बिंदिया गोस्वामी ने अपनी पहली सक्सेस के बाद अपने लिए कार खरीदी। सलीम खान साहब जो सलमान खान के फादर है, उनके पास एक मर्सिडीज थी, वो अपनी मर्सिडीज सेल कर रहे थे और तब बिंदिया गोस्वामी ने अपनी कमाई से ये मर्सिडीज खुद खरीदी थी। कहते हैं कि यहीं से बिंदिया गोस्वामी का रिश्ता सलीम जावेद के साथ अच्छा हो गया और आगे चलकर उन्होंने Shaan फिल्म में भी काम किया। वेल, बिंदिया गोस्वामी की जहां तक बात है तो उन्हें इंडस्ट्री में काम मिल रहा था। जिस किसी एक्टर के साथ वो काम करती उनकी केमिस्ट्री उसके साथ जमती। Vinod Mehra के साथ उन्होंने कुछ फिल्में की और उन फिल्मों में बिंदिया गोस्वामी की Vinod Mehra के साथ केमिस्ट्री लोगों को इतनी पसंद आई कि बार-बार प्रोड्यूसर्स इन दोनों को एक साथ कास्ट करते। Dada, चोर पुलिस, लालच, खून खराबा, इस तरह की फिल्मों में इन दोनों ने साथ में काम किया। बिंदिया गोस्वामी को पता था कि इंडस्ट्री में कैसा माहौल है, इसीलिए वो सेट पर जब भी फ्री टाइम होता तो अपनी किताब खोलकर बैठ जाती, किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करती। यही कारण है कि इनिशियल स्टेज पर उनका किसी के साथ अफेयर या किसी के साथ इन्वॉल्वमेंट की खबरें नहीं आई, लेकिन Vinod Mehra के करिश्मा से बिंदिया गोस्वामी बच नहीं पाई। Vinod Mehra उस वक्त ऑलरेडी मैरिड थे, बावजूद उसके Vinod Mehra बिंदिया गोस्वामी से बेहद क्लोज आ गए।
प्यार मांगा है तुम्ही से नयन का।
दोनों का अफेयर चला। इस अफेयर को लंबे समय तक सीक्रेट रखा गया क्योंकि Vinod Mehra मैरिड थे और उन्होंने अपनी वाइफ मीना को तलाक भी नहीं दिया था। दोनों चुपके चुपके घूमते मिलते। एक बार ऐसा हुआ कि मीडिया ने इन दोनों की इंटीमेट तस्वीरें लीक कर दी, जिसके बाद Vinod Mehra को फैमिली में दिक्कत होने लगी। Vinod Mehra भी पीछे नहीं हटे, उन्होंने आगे चलकर मैरिड होते हुए बिंदिया गोस्वामी के साथ 1980 में शादी कर ली। इस शादी की खबर ने हर किसी को चौंका दिया। उस वक्त बिंदिया गोस्वामी महज 18 साल की थी। दोनों की शादी हो गई थी, दोनों साथ थे, लेकिन शांति से एक दिन भी साथ नहीं रह सके। इसके पीछे कारण था Vinod Mehra का पास्ट। जी हाँ, उनकी वाइफ के कारण Vinod Mehra को दिक्कत होने लगी। उनकी वाइफ मीना के भाई ने धमकी दे दी थी कि मैं सब कुछ तहस नहस कर दूंगा। कई दिनों तक Vinod Mehra बिंदिया गोस्वामी को लेकर होटल से होटल घूमते रहे और छिपते छिपाते रहे। फाइनली इस शादी के 4 सालों बाद दोनों अलग हो गए। अलग होने को लेकर भी दो तरह की रिपोर्ट्स मीडिया में हैं। कुछ लोगों का कहना है कि Vinod Mehra और बिंदिया गोस्वामी ने म्यूचुअली डिवोर्स लिया और प्रॉपर प्रोसेस के तहत ही अलग हुए। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि Vinod Mehra के साथ शादीशुदा रिलेशन में होते हुए भी बिंदिया गोस्वामी को डायरेक्टर J. P. Dutta से प्यार हो गया और ईयर 85 में एक शाम ऐसी आई जब J. P. Dutta के साथ बिंदिया गोस्वामी ने Vinod Mehra से मैरिड होते हुए शादी कर ली।
dil ke tukde tukde karke
J. P. Dutta को बिंदिया गोस्वामी पहले से ही जानती थी। ईयर 1976 में सरहद के दौरान वो पहली बार J. P. Dutta से मिली और 1985 में वापस जब गुलामी फिल्म उन्होंने की तो वो J. P. Dutta के करीब आ गई और दोनों ने शादी कर ली। शादी के बाद बिंदिया गोस्वामी फिल्मों में नजर नहीं आई। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को पूरी तरह छोड़ दिया और अपने परिवार को डेडिकेट हो गई। काम के नाम पर अब वो हीरोइन के बजाय कॉस्ट्यूम डिजाइनर का काम करने लगी। पति जो फिल्में डायरेक्ट करते उसी में बिंदिया गोस्वामी एक्टर एक्ट्रेसेस के कॉस्ट्यूम्स डिजाइन करती। J. P. Dutta की बॉर्डर, एलओसी, रिफ्यूजी जैसी फिल्मों में कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग बिंदिया गोस्वामी ने ही की। J. P. Dutta से शादी के बाद बिंदिया गोस्वामी को दो बेटियां हुई, एक निधि और दूसरी सिद्धि। जहां तक बात है उनकी बेटी निधि की, तो वो भी बिंदिया की तरह एक फिल्म एक्ट्रेस ही है। बिंदिया गोस्वामी ने एक मैगजीन को इंटरव्यू के दौरान अपनी लाइफ का सबसे डरा देने वाला इंसिडेंट बताया था। 1980 में बिंदिया गोस्वामी की टक्कर फिल्म आई थी। इस फिल्म को प्रमोट करने के लिए फिल्म की पूरी टीम के साथ बिंदिया गोस्वामी कोलकाता में एक इवेंट में गई थी। वेलवेट का उन्होंने गाउन पहना था और वहां पर काफी लोग मौजूद थे फिल्म की स्टारकास्ट को देखने के लिए। भीड़ इतनी ज्यादा हो गई कि सिक्योरिटी भी टूट गई और इसी बीच भीड़ के बीच से एक शख्स आया जिसने बिंदिया गोस्वामी के कपड़े खींच लिए। बिंदिया गोस्वामी ने बताया कि उस शख्स ने उनके कपड़े इस तरीके से खींचे कि पीछे से उनका पूरा का पूरा गाउन ऊपर से नीचे तक फट गया। पब्लिक के बीच उनका पूरा शरीर दिखने लगा और तब उनकी बहन ने उनके कपड़े संभाले और बिल्कुल उन्हें कवर करके खड़ी हो गई और इसी तरह से इवेंट से उन्हें घर तक लेकर आई। इस तरह की शर्मनाक हरकत बिंदिया गोस्वामी को झेलनी पड़ी थी पब्लिक के बीच। बिंदिया का कहना है कि वो कोई पागल फैन था जिसने ये तक कह दिया था कि अगर मुझसे शादी नहीं की तो मैं आत्महत्या कर लूंगा। बाद में बिंदिया के भाई राजीव ने उस फैन को समझाया। बिंदिया गोस्वामी का करियर जिस तरीके से रहा है, ऐसा करियर कम ही लोगों को मिलता है। यहाँ पर लोग आते हैं, साल निकल जाते हैं एक सक्सेसफुल फिल्म पाने के लिए और बिंदिया गोस्वामी को अपने करियर के इनिशियल डेज में ही सक्सेस मिल चुकी थी। लेकिन शादी के बाद इंडस्ट्री छोड़ने के डिसीजन के कारण हम बिंदिया गोस्वामी की ज़्यादा फिल्में नहीं देख पाए। आपको बिंदिया गोस्वामी की कौन सी फिल्म बहुत पसंद है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक और कहानी के साथ। किसी सेलिब्रिटी की कहानी अगर आपको सुननी है तो उसका नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। Subscribe करें Bollywood Thikana.